हेलो स्टूडेंट्स, तो Spring Force को समझने के लिए इस वीडियो के अंदर हम लोग एक नया प्रॉब्लम लेने जा रहे हैं। तो चलिए हम क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन में कहा गया है, a block is hanging from the ceiling with the help of a spring of spring constant K. The block is at rest. Find the extension in the spring. ये डायग्राम हमको शो किया हुआ है, ब्लॉक रेस्ट पे है, हमको निकालना है स्प्रिंग के अंदर एक्सटेंशन कितना होगा। ठीक है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए, स्प्रिंग का free body diagram, sorry block का हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। तो ब्लॉक के ऊपर डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा होगा एमजी का फोर्स, यानी कि अगर ये ब्लॉक रेस्ट पे है तो अपवर्ड डायरेक्शन में इसके ऊपर आ रहा होगा एक स्प्रिंग का फोर्स। लेट्स से कि स्प्रिंग की नेचुरल लेंथ पोजीशन यहाँ पे कहीं पे रही होगी, तो स्प्रिंग कुछ एक्सटेंड हो गई होगी। लेट्स से ये जो एक्सटेंशन है ये एक्स नॉट है, तो स्प्रिंग के अंदर जो फोर्स डेवलप होगा वो होगा के एक्स नॉट. तो के एक्स नॉट लग रहा होगा अपवर्ड डायरेक्शन में, एम जी होगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, ये दोनों एक दूसरे को कंप्लीटली बैलेंस कर रहे हैं, इसीलिए इसकी वेलोसिटी जीरो है और ये ब्लॉक इक्विलिब्रियम में है, रेस्ट पे है। तो ये जो पॉइंट होगा जहाँ पर अभी ब्लॉक है, ये पॉइंट कहलाएगा इक्विलिब्रियम पोजीशन, इक्विलिब्रियम पोजीशन। ठीक है, तो अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा होगा के एक्स नॉट, डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा होगा एम जी, और ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर रहे होंगे। तो हम लिख सकते हैं कि K X naught will be equal to M G. तो यहाँ से हमें मिल जाएगा एक्स नॉट जो कि है एक्सटेंशन इन द स्प्रिंग, उसकी वैल्यू आ जाएगी एम जी अपॉन के, और यही है आंसर इस क्वेश्चन का। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम लोग मिलेंगे और नए कंसेप्ट्स और प्रॉब्लम्स के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.